जब हम ब्रह्मचर्य का पालन करना आरंभ करते हैं तो हम एक गलती करते हैं कि अपने मन में प्रण ले लेते हैं एक लंबे समय का कि हम इतने समय तक पालन करेंगे। आपको करना क्या है, आप पहले 11 दिन तक ब्रह्मचर्य का पालन करें। जब आपका 11 दिन सही तरीके से ब्रह्मचर्य का पालन हो जाए, फिर आपको क्या करना है, 21 दिन का ब्रह्मचर्य का पालन करना है। जब आपका 21 दिन का ब्रह्मचर्य का पालन हो जाए, फिर आपको 27 दिन का ब्रह्मचर्य का पालन करना है। जब यह भी आपका अच्छे से हो जाए, फिर आपको चौवन दिन का ब्रह्मचर्य का पालन करना है। जब चौवन दिन का अच्छे तरीके से ब्रह्मचर्य का पालन हो जाए, खंडित ना हो, फिर उसके बाद आपको करना क्या है, 108 दिन का ब्रह्मचर्य का पालन करना है। जब आप 108 दिन ब्रह्मचर्य का पालन कर ले जाएंगे तो आपको अपने नियमों में सिद्धि प्राप्त हो जाती है। और जब आपको नियमों में सिद्धि प्राप्त हो जाएगी तो फिर आपका ब्रह्मचर्य खंडित नहीं होगा। तो कहने का मतलब, बड़े लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उस लक्ष्य को हमें छोटे-छोटे भाग में तोड़ देना होता है, तो फिर उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें बड़ी आसानी हो जाती है।